Hello friends, welcome to Rahul Sisodiya Academy. देखिए, बिहार सरकार द्वारा जो bpsc tre 2.0 supplementary result का इंतज़ार कर रहे थे अभ्यर्थी, उनके लिए एक तरीके का झटका दिया है। यहाँ पर उनके सपनों को लगभग तोड़ ही दिया है। यहाँ पर जो बिहार सरकार द्वारा प्रेषक देखते लेटर में क्या दिया गया हम आपको बताते हैं, फिर आप पढ़ने के बाद में निष्कर्ष पर पहुंचना। बिहार सरकार का जो निर्णय है वो किस तरीके का एक निर्णय लिया गया। प्रेषक निदेशक माध्यमिक शिक्षा सेवा में सचिव बिहार लोक सेवा आयोग बिहार पटना यानी बीपीएससी को भेजा गया है। और इसकी देखिए जो दिनांक डली हुई है वो उन्नीस एक दो हज़ार चौबीस है। उन्नीस तारीख को ये लेटर आ चुका है, मतलब बीपीएससी को भेजा भेजा जा चुका है। अब ये सोशल मीडिया पर अब आपको ये आ, मतलब बाहर निकल के आया, सोशल मीडिया पर अभी आपको दिखाई दे रहा है। बताते हैं आपको लेटर के बारे में क्या है इस लेटर में। विषय शिक्षा विभाग बिहार पटना के नियंत्रणाधीन प्रारंभिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में बिहार लोक सेवा आयोग के विज्ञापन संख्या सत्ताईस दो हज़ार तेईस टी आर ई टू के द्वारा विद्यालय अध्यापक के एक से अधिक पदों पर अनुशंसित अभ्यर्थियों से उत्पन्न होने वाली रिक्तियों पर पूरक परीक्षा फल का अनुशंसा नहीं भेजने के संबंध में, यानी कि जो पूरक रिजल्ट है उसकी अनुशंसा नहीं भेजी जाए, इसके संबंध में ये प्रसंग दिया हुआ है। विभागीय पत्रांक तेईस दिनांक तीन एक दो हज़ार चौबीस एवं पत्रांक एक सौ अड़तीस दिनांक पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस, दो बार इन्होंने जो लेटर भेजा था बीपीएससी को उसके बारे में बताया गया। देखिए क्या बोला गया है। महाशय निर्देशानुसार उपयुक्त विषयक प्रासंगिक विभागीय पत्रांक तेईस दिनांक तीन एक दो हज़ार चौबीस के द्वारा शिक्षा विभाग बिहार पटना के नियंत्रणाधीन प्रारंभिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में बिहार लोक सेवा आयोग के विज्ञापन संख्या सत्ताईस दो हज़ार तेईस टी आर ई टू के द्वारा विद्यालय अध्यापक के पद पर आयोग द्वारा अनुशंसित अभ्यर्थियों जिन्होंने एक से अधिक पदों पर आवेदन किया गया है एवं उनका चयन भी एक से अधिक पदों पर किया गया है, वैसे अभ्यर्थियों की रिक्ति जिन पर उनके द्वारा योगदान नहीं किया गया है पर पूरक परीक्षा फल प्रकाशित करने हेतु अनुरोध किया गया था। ये अनुरोध किया गया था इनके द्वारा जो तीन एक दो हज़ार चौबीस को लेटर जारी किया गया उसके आधार पर अनुरोध किया गया था। पुनः विभागीय पत्रांक एक सौ अड़तीस दिनांक पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस के द्वारा पूरक परीक्षा फल कब प्रकाशित की जाएगी अथवा प्रकाशित नहीं की जाएगी के संबंध में सूचना विभाग से विभाग को देने हेतु तो अनुरोध किया गया था। अद्यावधि तक इस संबंध में आयोग द्वारा विभाग को कोई भी सूचना नहीं दी गई। ज्ञातव्य हो कि टी आर ई टू का परीक्षा फल लगभग एक माह पूर्व प्रकाशित किया गया था। संबंधित अभ्यर्थियों को काउंसलिंग पश्चात औपबंधिक नियुक्ति पत्र निर्गत करने के पश्चात विद्यालय आवंटन की कार्यवाही प्रक्रियाधीन है। ऐसी परिस्थिति में पूरक परीक्षा फल प्रकाशित किया जाना समीचीन प्रतीत नहीं होता है। देखिए, यहाँ तक तो बात इनकी समझ में आती है कि अभी प्रक्रियाधीन है कार्रवाई, तो आप इसमें पूरक रिजल्ट यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट प्रकाशित नहीं कीजिए।
फिर देखिए आगे क्या बोला इन्होंने, आगे ऐसा मतलब स्टेटमेंट यूज किया, आप खुद ही समझ सकते हैं, अभी तो बताया जा रहा है, क्योंकि ऐसा करने पर मुकदमेबाजी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अब देखिए अगर अभी आप रिजल्ट जारी कर देते हैं SUPPLEMENTARY RESULT, तो हो सकता है कि प्रक्रिया अधीन है तो कोई मुकदमेबाजी हो जाए, वो बात आपकी समझ में आती है, लेकिन मुकदमेबाजी ऐसी कोई स्थिति वैसे ऐसे उत्पन्न होने की संभावना नहीं दिखाई दे रही थी। विभाग द्वारा समीक्षोपरांत निर्णय लिया गया कि TRE 2 से संबंधित पूरक परीक्षा फल संबंधी उपरोक्त अंक 23 दिनांक 3/1/2024 एवं पत्रांक 138 दिनांक 15/1/2024 को वापस लिया जाता है। साथ ही मतलब 23 तारीख को, जो पहले इन्होंने 3 तारीख को भेजा था पत्रांक, बीपीएससी से अनुरोध किया था, इन्होंने खाली रिक्तियां भेजी थी, जो कि समाचार पत्रों और इनके द्वारा बताया भी गया था 14,762 के समथिंग पोस्ट हैं, इन पर बीपीएससी से बोला था कि आप TRE 2.0 का SUPPLEMENTARY RESULT जारी करिए। फिर इन्होंने 3 तारीख और 15 तारीख को फिर पत्र लिखा बीपीएससी को, और बीपीएससी से फिर पूछा इन्होंने कि आपने क्या कार्रवाई की, और उनसे बोला कि आप रिजल्ट निकालिए। अब देखिए ऐसा क्या हो गया कि आपने दो दो बार रिमाइंडर करके बोल रहे हो, वैकेंसी भी आप देख रहे हो कि हमारे पास इतनी रिक्तियाँ हैं और बीपीएससी से आपने अनुरोध भी किया है। अब देखिए क्या बोल रहे हैं आगे वाला स्टेटमेंट देखिए, साथ ही यह भी अनुरोध है कि TRE 2 से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई अनुशंसा अब विभाग को नहीं भेजी जाए। देखिए क्या बोल दिया यहाँ पर, विभाग की जो डिपार्टमेंट है उसे TRE 2 से संबंधित कोई भी अब अनुशंसा यानी किसी प्रकार का अनुशंसा नहीं भेजेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस लाइन से तो यही निकल रहा है कि इनका कहने का मतलब है कि हम SUPPLEMENTARY RESULT देने के फेवर में नहीं है। देखिए अब आपकी एक बात ये तो मान के चली जा सकती है, ये बात तो आपकी ठीक है कि आपको लग रहा है कि अभी प्रक्रियाधीन है तो हम SUPPLEMENTARY RESULT जारी कर देंगे तो उससे कोई समस्या खड़ी हो सकती है, लेकिन आप एक काम ये भी तो कर सकते हो कि प्रक्रियाधीन यानी कि जो भी आपकी प्रक्रिया चल रही है उस प्रक्रिया को कंप्लीट करने के बाद में, जब प्रक्रिया आपकी कंप्लीट हो जाए ये वाली, उसके बाद में रिक्तियों का आपके पास फाइनल डाटा आने के बाद में आप SUPPLEMENTARY RESULT दे सकते हो। इसका ये कहीं मतलब नहीं निकलता है कि अब हम SUPPLEMENTARY RESULT नहीं देंगे। तो ये अनुशंसा विभाग को नहीं भेजी जाए, ये लाइन क्यों इस प्रकार की लिख दी? आप अभी अपने पत्रांक को वापस कर लें, कोई दिक्कत नहीं है, आप SUPPLEMENTARY RESULT को थोड़ा वेट कर सकता है स्टूडेंट, लेकिन ये बिल्कुल न्यायोचित नहीं है कि आप SUPPLEMENTARY RESULT ही ना दें, क्योंकि आपने जब पहले एक बार आप भेज चुके हो कि हमारे पास इतनी रिक्तियाँ हैं और रिक्तियाँ बढ़ने की पॉसिबिलिटी थी, विभिन्न कारणों से रिक्ति और भी इंक्रीज हो रही थी, तो आप SUPPLEMENTARY RESULT के बारे में अब ये बोल रहे हैं कि इस पर कोई भी अनुशंसा विभाग को नहीं भेजी जाए। बेसब्री से इंतजार कर रहे थे अपने SUPPLEMENTARY RESULT का, अब उन्हें एक प्रकार का ये मान के चलिए थोड़ा सा धक्का लगा है कि मतलब अब विभाग ये चाह रहा है कि SUPPLEMENTARY RESULT जारी न किया जाए। इस लेटर से तो यही निष्कर्ष निकल के आ रहा है। और देखते हैं शिक्षा मंत्री है, वैसे शिक्षा मंत्री ये बोल रहे थे कि हाँ हम देखते हैं SUPPLEMENTARY RESULT के बारे में कैसे क्या होता है। तो यहाँ पर देखिए शिक्षा मंत्री के बयान और इस लेटर के बयान में तो कॉन्ट्राडिक्शन ही दिखाई दे रहा है। यहाँ पर इस लेटर से तो यही निष्कर्ष निकल रहा है कि जो बिहार शिक्षा विभाग है वो अब नहीं चाहता है कि उसका SUPPLEMENTARY RESULT दिया जाए।
बिहार सरकार की जो अब यहाँ से मंशा दिखाई दे रही है, वो ये मंशा ये दिखाई दे रही है, बिहार सरकार चाह रही है कि जो हम वैकेंसी निकालेंगे टी आर ई थ्री की, उसमें इन वैकेंसियों को कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाए, जिससे कि वहाँ पर एक बड़ी वैकेंसी देखने को मिले। अब अभ्यर्थियों की देखिए, अभ्यर्थियों की बहुत मांग है सप्लीमेंट्री रिजल्ट की, और बिहार सरकार ने बोला भी था, सब कुछ सही चल रहा था, यहाँ तक पंद्रह तारीख तक रिमाइंडर भी भेजते हैं दोबारा से बीपीएससी को रिजल्ट निकालने के लिए। अब इन्हें ऐसा क्या हो जाता है कि मतलब BPSC SUPPLEMENTARY RESULT है उसे न देने के लिए ये यहाँ पर बोल रहे हैं कि विभाग को किसी प्रकार की अनुशंसा नहीं भेजी जाएगी। हाँ दे, ये बात सही है कि आप थोड़ा वेट कर लीजिए, लेकिन बीपीएससी और बिहार शिक्षा सरकार से अनुरोध है कि अभ्यर्थियों के हित को ध्यान में रखते हुए सप्लीमेंट्री रिजल्ट है उसे निकालें। उससे आपके पास अभ्यर्थी जब योग्य हैं, टेस्ट आपका हो चुका है, बच्चे आपके पास हैं, तो आप सप्लीमेंट्री रिजल्ट लाके अगर आप सप्लीमेंट्री रिजल्ट देते हैं तो बहुत से अभ्यर्थियों का फ़ायदा होगा और बिहार सरकार को योग्य अभ्यर्थी यहाँ से देखने को मिलेंगे। इसमें उन अभ्यर्थियों की कोई कमी नहीं है। मल्टीपल पोस्ट के कारण एक से अधिक अभ्यर्थी जब एक से अधिक जगह चयनित हो जाता है तो पोस्ट को वो वहाँ पर ये मान के चलिए, जब एक पोस्ट पर लेगा तो बाकी को वैकेंट करेगा ही, तो उस पर जो पीछे वाले अभ्यर्थी हैं, जो जिनकी कट ऑफ डाउन है, उन्हें मौका मिलना चाहिए। बहुत से अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो मात्र अपनी डीओबी के कारण ही रह गए। तो यहाँ पर देख लीजिए, अगर सप्लीमेंट्री रिजल्ट आता है तो जिस प्रकार से पोस्ट खाली दिखाई दे रही थी वहाँ से पूरी संभावना थी आपकी कि दो से तीन मार्क्स तक, मिनिमम दो मार्क्स तो मान ही लो, कट ऑफ डाउन रहने की संभावना थी। चलिए अब देखते हैं कि बिहार सरकार कैसे क्या समझती है, अभ्यर्थियों के हित के बारे में सोचती है, अगर देखती है तो उसे BPSC TRE 2 supplementary result निकालना चाहिए। इस लेटर से तो आपको स्पष्ट दिखाई दे ही रहा है कि बीपीएससी लगता है अब वो सप्लीमेंट्री रिजल्ट देने के पक्ष में नहीं है। बीपीएससी तो एक संस्था है, बिहार सरकार जैसी शिक्षा विभाग जैसी अनुशंसा भेजता है बीपीएससी को, वही काम करती है। अगर बिहार सरकार बोलेगी बीपीएससी को तो वो सप्लीमेंट्री रिजल्ट देंगे, और बिहार सरकार अगर नहीं बोलेगी तो वो सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं देंगे। वो तो एक संस्था के तौर पर कार्य कर रही है जो कि वैकेंसी को पूर्ण कर रही है। पूरी जिम्मेदारी आपकी बिहार सरकार की है इसमें। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद।